नमस्कार दोस्तो दोस्तो अडिनियम के फ्लावर्स बेहत ही खुबसुरत होते हैं लेकिन ये फ्लावर्स दभी आएंगे जब आपका प्लांट हेल्दी होगा पर दोस्तो प्लांट है तो प्रॉब्लेम तो रहेगा है और हर प्रॉब्लेम का सॉल्यूसन होता है आज मैं आपको एडिनियम का ऐसा ही एक प्रॉब्लेम कैसे इसली ठीक करते हैं वो इस वीडियो में दिखाता हूँ दोस्तो ये प्रॉब्लेम है ब्रांच रॉट जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो देख रहे हैं आप नए बर्ष निकले हैं याने कि ये जो ब्रांच है वो बिल्कुल ठीक है अडिनियम में मॉनसून और डॉर्मेट पिरियर्ड याने कि विंटर के बाद ये प्रॉब्लेम कभी कभी होता है अगर आप इस सौफ्ट ब्रांच को कट करेंगे तो अंदर से आपको येलो कलर का पॉर्सन दिखेगा कुछ इस तरह से तो दोस्तों तब आप समझ लिए कि आपकी ये जो ब्रांच है वो रॉटेड हो गई है यानकि सड गई है तो आपको इसका तूरंट इलाज करना पड़ेगा अगर आप इसका तूरंट इलाज नहीं करोगे तो ये जो ब्रांच रॉट का प्रोब्लम है वो पुरे प्लांट में फैल सकता है अडिनियम की जो ब्रांच रॉटेड हो गई है उसको आप उपर से प्रेस करते जाए और जहां आपको हाड दिखे वहां आप रुख जाए यानि कि वो पॉर्षन आप नौट कर लीजिए जहां ब्रांच हाड हो गई हो उसके नीचे से यानि कि उसके नीचे आप दो सेंटिमीटर से कट लगा लीजिए यानि कि यहां से मैं कट लगाऊंगा ब्रांच कट करने के बाद आपको ये कटिंग सर्फेस अच्छे से चेक कर लेनी है ये जो सर्फेस है वो पूरे-पूरी वाइट होनी चाहिए अगर आपको इसमें ब्राउन या फिर ब्लेक कलर का छोटा सभी डॉट दिखे तो आप फिर से एक सेंटीमिटर नीचे से कट लगा लीजे अडेनियम में ये प्रोब्लेम कॉमन है लेकिन प्लांट के लिए बहुत ही डेंजरस है तो आपको जैसे ही आपकी जो ब्रांच है वो कुछ ऐसी दिखे तो आप इसे तुरंट ही कट कर लीजे मैंने दिखाया उस तरीके से तो आपका जो प्लांट है वो बच जाएगा और दोस्तो एक बार कट लगाने के बाद आप जो कट सर्फेस है उस पर सिनेमन स्टिक का पावडर या फिर कोई भी फंगी साइट पावडर लगा लीजे ताकि ये ब्रांच फिर से रोट ना हो जाए दोस्तो आसा रखता हूँ मेरी ये छोटी सी टीप आपको बहुत ही काम आएगी और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तो मेरे वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना बुले ठैंक्स पर वाचिंग बाई